हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका Sumi Fashion चैनल पर। आज मैं आपको अम्ब्रेला कटिंग स्लीव्स बताने वाली हूँ। इसके लिए ये देखिए, ये मैं दो फोल्ड में कपड़े ले ली हूँ और इसकी जो है लंबाई और चौड़ाई दोनों हमें ग्यारह ग्यारह इंच का लेना है। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। ये मैंने ग्यारह इंच का लिया है, जो नॉर्मल आता है। ग्यारह इंच पे हमने एक निशान लगा के ये उंगली रख के मैं इसे पलट देती हूँ। अब ये लंबाई और चौड़ाई जो है वो दोनों हमारा बराबर हो गया। स्क्वायर में हमारा कपड़ा हो गया और एक्स्ट्रा कपड़ा की cutting कर लेती हूँ। ये चार फोल्ड में ये कपड़ा हो गया। अब हमने ये दोनों साइड से ग्यारह ग्यारह इंच है तो हमें बीच में भी यहाँ ग्यारह है, अब बीच में भी ग्यारह इंच का निशान लगाना है। ये रख के हमने ग्यारह इंच पे निशान लगा लिया। इस तरह से, इस तरह से हमें राउंड शेप में निशान लगा लेना है। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें तो ही आपको इसकी ड्राफ्टिंग, cutting और stitching की पूरी जानकारी मिल जाएगी और आप आराम से इसकी cutting और stitching कर सकते हैं। अब राउंड शेप दे देती हूँ। अब इसे काट लेती हूँ। अब ये हमारा पूरा कपड़ा जो है वो राउंड शेप में हो गया। अब बीच में एक निशान लगा लूँगी। अगर आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अब नीचे से मैं ढाई इंच का माप लेती हूँ और निशान लगा लेती हूँ। ढाई इंच पे हमने निशान लगा लिया और इसे उसी ढाई इंच के निशान पे दूसरी तरफ से पलट के रख देती हूँ। ये इस प्रकार से।
अब इसको पिन की मदद से सेट कर लेती हूँ, पिन लगा लेती हूँ ताकि ये कपड़ा खिसके नहीं। ये वीडियो आप पूरा देखिए तो ही समझ में आएगा आपको कि bell sleeve कितनी आसानी से हम बना सकते हैं। अब इसे फिर से मैं चार फोल्ड में कर लेती हूँ। देखिए, एक ऊपर का पल्ला जो है वो छोटा है और नीचे का पल्ला ये बड़ा है, ऐसा हमें लेना होता है। अब यहाँ से हमें स्लीव्स की सबसे पहले हमारी स्लीव्स जो है उसकी माप लेनी है। ये स्लीव्स की माप ले लेती हूँ कितनी है। ये हमारा स्लीव्स जो है देख लेती हूँ कितना आता है। ये साढ़े सात आता है हमारा स्लीव्स। इसका चौथा भाग पौने चार आता है। तो ये देखिए, यहाँ से गोलाई लेके पौने चार ले लेती हूँ इस तरह से। अगर आपका कपड़ा लूज़ है तो हम साढ़े तीन ही लेंगे और अगर कपड़ा फिट है तो, अगर मोटा कपड़ा है तो उसे हम पौने चार लेंगे और अगर पतला कपड़ा है तो साढ़े तीन में ही स्ट्रेच आ जाता है, खिंचा जाता है और ये पूरा स्लीव्स के साथ सेट हो जाता है। ये अब इसकी cutting कर ली हूँ। अब इसकी पिन निकाल लेती हूँ। ये देखिए, एक बड़ा पार्ट और एक ये छोटा पार्ट है। ये दोनों की लंबाई माप के बताती हूँ। ये साढ़े सात हो गया और नीचे का पार्ट जो है वो दस है। दस जो है हमारा स्लीव्स तैयार होगा और ये छोटा पार्ट जो है वो हमारे बगल में जाएगा। ये हम इस तरह से अब उठा के इसे फोल्ड कर लेते हैं। यहाँ पे आप थोड़ा ध्यान देंगे कि हमने किस तरह से इसको फोल्ड किया है। अब इसकी लंबाई माप लेती हूँ। ये साढ़े सात हमारा आ गया है। ये माप के मैं आपको बता देती हूँ। ये साढ़े सात हमारा आ गया है और ये स्लीव के साथ पूरी तरह से फिट हो जाएगी।
ये छोटा साइड है और ये बड़ा साइड है। बड़ा साइड हमारा शोल्डर की तरफ जाएगा और छोटा साइड जो है वो हमारा बगल में जाएगा। ये मैं स्लीव के साथ इसे माप करके दिखा देती हूँ। देखिए बराबर फिट आ रहा है। अब इसकी स्टिच करके मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर उसके पहले कट लगा लेती हूँ। जहाँ पर हमने हमारा कट है वहाँ से शोल्डर से मैं जोड़ना शुरू करूँगी। ये देखिए दस इंच का है और हमारा स्लीव्स जो है वो नौ से सवा नौ तैयार होने वाला है। ये हमारा बाजू है। बाजू में अब हमें ये जो है स्लीव्स को सेट करना है। तो ये छोटा वाला पार्ट है और ये बड़ा वाला पार्ट है। ये बड़े वाले पार्ट को हम शोल्डर के तरफ ले जाते हैं इस तरह से। ये हमने रखा बड़े वाले पार्ट को शोल्डर के तरफ और इस तरह से इसे पलट के रख देती हूँ। और ये स्लीव्स में दोनों को अटैच करके सिलाई लगा लेती हूँ। ये हमारा अटैच हो गया है स्लीव्स। ये देखिए इस तरह से हमारा स्लीव्स तैयार हो गया। और इसके नीचे जो है आप या तो पतली पतली सिलाई ले सकते हैं या तो इसमें पिको करवा सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट कर ज़रूर बताइए। मिलते हैं फिर से नए वीडियो के साथ।